दोस्तों पॉपकॉन देखकर क्या आपके मुह में पानी आ रहा है अगर मैं आपसे कहूं की पॉपकॉन सिर्फ तीन मिनट में बन जाते हैं तो आप पूछेंगे कैसे ही तो चलिए आपको सिखाती है मेरा नाम है इमा पॉपकॉन बराने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए मक्की के दाने जो बाजार में बड़ी असानी से मिल जाते हैं उसके बाद आधा छोटा चमच नमक और आधा छोटा चमच हल्दी साथ ही हमें चाहिए दो बड़े चम्मच रिफाइंड ओयल, आप रिफाइंड ओयल कोई भी यूज कर सकते हैं, लेकिन याद रखें आप सरसों का तेल ना यूज करें, तो ये हैं सारी हमारी चीजे, अब हमें चाहिए एक कुकर, ये मेरे पास तीन लिटर का एक कुकर है, य कुकर में सबसे पहले रिफाइंड ओयल, याद रखें सरसों का तेल नहीं डालना है, तेल को गरम होने की जरूरत भी नहीं है, उसमें जल्दी से आप नमक और हल्दी डाल दीजिए, और उसे जल्दी से हिला दीजिए, और जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, आपने इसमें मिक्स करने के लिए जाला टाइम नहीं लेना है, आप जल्दी से इसे मिक्स करते ही, और मिक्स करते ही आप इसमें अपने मकी के दाने डाल दे, और मकी के दानों को भी आप जल्दी से मिक्स कर दे, ताकि उसमें नमक, हल्दी और तेल अच्छी तरह से सभी दानों प और जब तक ये आवाजें आती रहेंगी तो आप समझो कि अभी मक्की के दाने बन रहे हैं और जब ये आवाजें आनी बंध हो जाएं तो आप समझ जाएए कि आपके मक्की के दाने बन चुके हैं देखिए आपको आवाजें आ रहे ही है और देखो धीरे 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 ये आवाजे कम होने लगी हैं देखिए अब ये आवाजे ना के बरावर आने चुरूर होगी अब हम अपना कुकर खोलते हैं हमारे पॉपकॉर बन चुके ये लीजिए पॉपकॉर ये लीजिए हमारे पॉपकॉर तैयार है अब खाने के लिए और देखिए कैसे आवाज कर रहे हैं एकदम कुदं कुदं जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इनको बनाने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है दाई से तीर मिनट टीरों ने बनने में लिए हैं तो आप इन्हें खाईए इंजॉई कीजिए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए झाल